नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, अभी हमारे पास न्यूजीलैंड की जो रिक्वायरमेंट चल रही हैं उस पर अभी काफ़ी प्रोग्रेस है और हमारे पास काफ़ी एप्लीकेशंस आए थे जिसमें से पाँच लोगों का शॉर्टलिस्टिंग होकर हमने प्रोफाइल आगे किया हुआ है और फाइव लोग बिल्कुल कम्प्लीटली एलिजिबल थे। वैकेंसी के हिसाब से हमारे पास तीन वैकेंसीज थी, carpenter, welder and steel work. लेकिन अभी क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से उन्होंने हमें प्रायोरिटी देने को कहा कि पहले कारपेंटर के ऊपर वर्क करो, उसके बाद वेल्डर के ऊपर, उसके बाद स्टील वर्क के ऊपर। तो हमारे पास जितने एप्लीकेशंस आए थे उसमें से मिक्स थे, लेकिन ख़ास तौर से अब बात करें कारपेंटर की, कारपेंटर के लिए हमारे पास लगभग सात आठ प्रोफाइल्स आए थे जिनको फाइनली हमने शॉर्टलिस्ट करके पाँच लोगों का प्रोफाइल आगे किया हुआ है। दोस्तों, टोटल रिक्वायरमेंट दस लोगों की है और पाँच लोगों के डॉक्यूमेंट ऑलरेडी सबमिट हो चुके हैं कारपेंटर के लिए। तो अभी हमारे पास में पाँच लोगों की और रिक्वायरमेंट है और ये पाँच लोगों की रिक्वायरमेंट के लिए अभी आने वाले वीक में हम प्रोफाइल्स ले सकते हैं। हमने क्लाइंट से इसके बारे में बात की है कि हमारे पास जो रिक्वायरमेंट्स है उसके अगेंस्ट में जो जैसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है सबसे इंपॉर्टेंट, एक क्राइटेरिया, दूसरा बजट और तीसरा इंग्लिश, ये तीनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन मिलना टफ है, इसलिए थोड़ा समय चाहिए होगा। तो आने वाला जो एक हफ्ता है, इस पूरे एक हफ्ते का हमने समय लिया हुआ है। आज शनिवार है और आने वाला वीक 10 तारीख से लेकर 15 तारीख के बीच में कम्प्लीटली जो टाइम है, इस पीरियड में हम और एप्लीकेशंस लेंगे कारपेंटर के लिए। अब कारपेंटर के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी हमारे पास जितने एप्लीकेशंस आए उसमें से मैक्सिमम लोग, एप्लीकेशंस का मतलब जो इंक्वायरीज आई, इंक्वायरीज में मैक्सिमम लोग वो थे जिनको जाना था लेकिन क्राइटेरिया में नहीं आते हैं। मैक्सिमम लोग 70-80% लोग वही इंक्वायरीज थी कि उनको न्यूजीलैंड जाना था लेकिन उनका जो प्रोफाइल है वो मैच नहीं हो रहा था। दोस्तों, बाहर जाने के लिए तो लगभग सभी लोगों को जाना है, क्लाइंट अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से देखेगा। अगर क्लाइंट को जैसे कारपेंटर चाहिए तो वो कारपेंटर बैकग्राउंड के कैंडिडेट्स को ही हायर करेगा। यहाँ पर जो रिक्वायरमेंट है इसमें मैं आपको उन क्राइटेरिया के बारे में बता सकता हूँ जिनमें हम लोग आपको डॉक्यूमेंटेशन में हेल्प कर सकते हैं और आपको प्रिपेयर कर सकते हैं, ट्रेनिंग के द्वारा आपको तैयार भी किया जा सकता है। सबसे पहले पहला जो क्राइटेरिया है, जो अगर किसी के पास में सिंगापुर एसएससी ट्रेड सर्टिफिकेट है, स्किल टेस्ट का जो सर्टिफिकेट है, वो लोग किसी भी ट्रेड के हों वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पहली प्रायोरिटी होगी अगर वो कारपेंटर है। अगर कारपेंटर नहीं है, अगर उन्होंने किसी और ट्रेड से सर्टिफिकेट लिया और किसी और ट्रेड में भी काम किया तो भी हम उनको कंसिडर कर सकते हैं और उनको हम ट्रेन करके तैयार कर सकते हैं। पहला क्राइटेरिया मीन्स एसएससी सर्टिफिकेट है, सिंगापुर में काम किया या सिंगापुर में काम नहीं किया, दोनों टाइप के लोग अप्लाई कर सकते हैं। जिन्होंने एसएससी सर्टिफिकेट जिनके पास में है, जिन्होंने टेस्ट दिया, सर्टिफिकेट आ गया और अभी जाने ही वाले थे लेकिन ये वैकेंसी आई है राइट नाउ, कहा जाए कि उनको सिंगापुर का जीरो एक्सपीरियंस है, वो लोग भी एलिजिबल हैं। इसके अलावा वो लोग भी एलिजिबल हैं जो ऑलरेडी सिंगापुर में एक साल, दो साल, तीन साल रह के वर्क कर चुके हैं, या सिंगापुर रिटर्न हो चुके हैं वो लोग भी, मीन्स तीनों टाइप के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन वो है जिन्होंने गल्फ कंट्री में या आउट ऑफ इंडिया किसी भी देश में काम किया हो कारपेंटर के रूप में और उनके पास में कारपेंटर का Experience Certificate, ट्रेड सर्टिफिकेट है, वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा क्राइटेरिया वो है कि जिन लोगों के पास, जिन्होंने ITI किया और उनके पास में कारपेंटर का ट्रेड सर्टिफिकेट है, वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। और चौथा क्राइटेरिया वो है कि कोई भी कैंडिडेट, कोई भी बंदा जो ग्रेजुएट हो, इंग्लिश अच्छी हो और कारपेंटर की ट्रेनिंग अटेंड करके कारपेंटर की स्किल को डेवलप कर सकें, ऐसे लोग भी इसमें मिस अप्लाई कर सकते हैं, उनको हम परमिट कर सकते हैं, कंपनी की तरफ से उनको एक्सेप्ट किया जा सकता है। सो दोस्तों, लास्ट वाली क्राइटेरिया में देखा जाए तो काफ़ी लोग ऐसे हैं जो इंटरेस्टेड हो सकते हैं, लेकिन वो पूरी चीज़ को ध्यान से सुनें, उसके बाद ही अप्लाई करें। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो प्रोफाइल है वो कारपेंटर ही है, और वो भी ऐसा नहीं कि गेटवे है कि आप न्यूजीलैंड गए इसके लिए गेटवे है, उसके बाद में आपको वहाँ पर दूसरा काम करना। शुरू का वन ईयर कंप्लीटली आपको वहाँ पर एज अ कारपेंटर ही करना होगा। तो कोई भी कैंडिडेट अगर प्लान करना चाहते हैं न्यूजीलैंड के लिए तो वो उनको कारपेंटर के लिए अगर तैयार किया जाए, उन्होंने कहीं पर ट्रेनिंग ली, ट्रेनिंग लेके अगर कारपेंटर का वर्क सीखते भी हैं तो ये मान लीजिए कि उनको एक साल वो काम करना होगा। अगर एक साल उस काम को करने के लिए रेडी हैं तो ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बेसिक क्राइटेरिया है जिसमें इंग्लिश, इंग्लिश मीन्स कम्युनिकेशन इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि न्यूजीलैंड से एचआर जब कांटेक्ट करेंगे तो वो क्वालिफाई कर सकें। ऑडियो वीडियो जो भी इंटरव्यू हो, मोड ऑफ इंटरव्यू कुछ भी हो सकता है, वो एचआर के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन इंटरव्यू ज़रूर होगा। तो कोई भी कैंडिडेट जो मीन्स इंटरव्यू क्वालिफाई कर सकते हैं वो लोग डेफिनेटली इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश कंपलसरी है, और जो जिनके पास ITI या मिस कारपेंटर का ट्रेड सर्टिफिकेट नहीं है वो लोग इंग्लिश अच्छी होगी और ग्रेजुएट होंगे उनको ही हम कंसिडर करेंगे, दूसरे किसी भी कैंडिडेट को इसमें परमिट नहीं कर पाएंगे। और इसमें से इंडियन सिटीजन पासपोर्ट सिटीजनशिप वाले कहीं के भी हों, मीन्स किसी भी स्टेट के कैंडिडेट हों, इसमें किसी भी स्टेट को ऐसा नहीं कि उस स्टेट के लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं, किसी भी स्टेट के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास में इंडिया का इंडियन पासपोर्ट हो। और नेपाली, बांग्लादेशी, बाकी लोगों के लिए अभी रिक्वायरमेंट नहीं है, फ्यूचर में होगी तो हम वीडियो के माध्यम से स्पेशली आपको अपडेट करेंगे कि उसमें उनको भी हम परमिट कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल जिनके पास इंडियन पासपोर्ट है वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट 20 साल से लेकर 40 साल के बीच में एज लिमिट होना चाहिए। ओनली मेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे और पासपोर्ट में कम से कम डेढ़ साल की वैलिडिटी होना चाहिए, 18 महीने कम से कम, नहीं तो 19 या 20 महीने होगा तो बहुत अच्छी बात रहेगी। और प्रोसेसिंग टाइम रहेगा वो लगभग 3 महीने के आसपास में रहेगा। दोस्तों रिक्वायरमेंट अर्जेंट थी नो डाउट, लेकिन अभी क्राइटेरिया के हिसाब से हमें थोड़ा एक्सटेंड करना पड़ा। वैसे तो वैकेंसी जब आई थी तो हमारे पास में हार्डली 10 डेज़ का टाइम था, बट अभी काफ़ी टाइम हो गया। लेकिन जो क्वालिटी चाहिए क्लाइंट को वो क्वालिटी अभी कम मिली।
इसलिए इस रिक्वायरमेंट को थोड़ा एक्सटेंड किया गया। जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं, अब यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो गल्फ़ कंट्री में हैं। दोस्तों, हमें किसी को प्रोसेस करने में कोई परेशानी नहीं है। कोई भी बंदा कहीं पर भी हो, मीन्स गल्फ़ में हो, अफ्रीका में हो, या फिर आप सिंगापुर में हो, कहीं पर भी हो, अगर आप आउट ऑफ कंट्री हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप एक काम कीजिए, अपने फैमिली पर्सन में से किसी एक को भेजें या रिलेटिव में किसी एक को भेजें या अपने फ्रेंड सर्कल में किसी एक पर्सन को हमारे ऑफिस भेजें। एक बार एग्रीमेंट हो जाएगा, आपके बिहाफ पर वो एग्रीमेंट करेंगे। एग्रीमेंट की टर्म्स आप रेडी करते हो, आप एग्रीमेंट करते हो, तो डेफिनेटली हम आपको भी प्रोसेस करवा सकते हैं इस प्रोफाइल में। विदाउट एग्रीमेंट हम किसी को भी एंटरटेन नहीं कर सकते, क्योंकि क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमें हर एक चीज़ पर ध्यान देना है। अगर आप देखेंगे, जब हमने वीडियो अपलोड किया था न्यूजीलैंड का, तो हमारे पास में कॉल का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो गया था। एक दिन मीन्स दो तीन दिन तो ऐसा हुआ था, कम से कम लगभग 1500-2000 के बीच में पर डे कॉल्स होते थे। मीन्स इंक्वायरीज बहुत होती हैं, लेकिन जो राइट एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो रिक्वायरमेंट है। जो क्राइटेरिया बताया गया, age limit, English, passport, interest, skill set, experience certificate, trade certificate, ये सभी चीज़ों की अगर जो रिक्वायरमेंट फुलफिल करने वाले कैंडिडेट्स हैं वो डेफिनेटली विजिट कर सकते हैं या फिर अपने फैमिली पर्सन में किसी को भेज सकते हैं और एग्रीमेंट होने के बाद हम उनको प्रोसेस कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें हम अपनी तरफ से भी ट्रेनिंग देंगे, गाइडेंस देंगे, इंटरव्यू क्वालिफाई करने के लिए कैंडिडेट को प्रिपेयर भी करेंगे। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। आज 8 तारीख है और ये 15 तारीख तक के लिए एक्सटेंड हो चुकी है। फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर तक कोई भी कैंडिडेट अगर प्लान करके ऑफिस आएंगे तो उसमें हम प्रोसेस कर सकते हैं। दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, आज 8 तारीख है, शनिवार है और ये वीडियो आज अपलोड हो रहा, लेकिन कल संडे है। कल के दिन आपको कॉल्स नहीं करने हैं। कोई भी कैंडिडेट अगर इंटरेस्टेड है वो व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, लेकिन कंप्लीट मैसेज करेंगे तो आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। कंप्लीट मैसेज जिसमें आपका पूरा नाम, सिटी, अप्लाइड पोजीशन और क्या इंक्वायरी चाहिए वो आप उसमें मेंशन करेंगे, आपको रिप्लाई मंडे को या ट्यूसडे को ज़रूर मिल जाएगा। और अगर आप आउट ऑफ इंडिया हैं, गल्फ़ कंट्री में, अफ्रीका में, सिंगापुर में और भी किसी देश में हैं, तो आप एक काम कर सकते हैं, सेम मैसेज ड्राफ्ट करके भेजें और उसमें आप अपने वहीं के नंबर से भेजें, इंडियन नंबर से ना भेजें। आप जिस कंट्री में उस कंट्री के नंबर से ही व्हाट्सएप मैसेज भेजें, हमारे कलीग आपको रिप्लाई भी करेंगे। और उसके बाद अपने फैमिली पर्सन से, रिलेटिव से या फ्रेंड्स को किसी को भी आप ऑफिस भेजेंगे तो आपका काम हो सकता है। प्रॉपर कम्युनिकेशन के साथ में, प्रॉपर चैनल के साथ में अगर बात करेंगे तो डेफिनेटली आपको हमारी टीम पूरी पूरी सपोर्ट करेगी। दोस्तों, इंक्वायरीज़ के लिए बहुत कॉल्स होते हैं, लेकिन राइट वे में इंक्वायरी करेंगे तो अच्छा रहता है। सो दोस्तों, जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं, आप डॉक्यूमेंट्स, सिंपल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, आपके एकेडमिक सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है, 10th 12th degree, ITI जो भी है आपका वो। इसके अलावा ट्रेड सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है, एक आपका जो गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट होता है वो, या फिर जो ट्रेड सेंटर से सर्टिफिकेट्स मिलते हैं वो सर्टिफिकेट भी आप ला सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी के पास में सिंगापुर का एसएससी ट्रेड सर्टिफिकेट है वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, अटैच कर सकते हैं। पासपोर्ट की कॉपी चाहिए होगी फ्रंट बैक, और वीज़ा की कॉपी जितनी होगी उसमें वो रहेगी। और इसके अलावा एक Passport Size colour photo और एक पोस्ट कार्ड साइज फोटो, इतने डॉक्यूमेंट की आवश्यकता रहेगी। और ये सभी डॉक्यूमेंट लेके हमारे ऑफिस में विजिट करेंगे। दोस्तों, अगर आप इंक्वायरी के लिए वेट करेंगे तो शायद आपको टिकट्स भी ना मिले। अभी आपके पास में सेवन डेज़ का टाइम है। जो लोग भी प्लान करना चाहते हैं वो थर्सडे, फ्राइडे, Saturday भी आ सकते हैं और इतने पीरियड में उनको टिकट्स भी मिल सकता है। एक बार क्राइटेरिया चेक करें, आपको ज़रूर इसमें मदद मिलेगी। संडे को या छुट्टी वाले दिन छुट्टी के बाद कॉल ना करें, office time ten to five के बीच में कॉल करेंगे, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। और ईमेल पर भेजेंगे तो पूरे डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे और सब्जेक्ट लाइन लिखेंगे application for New Zealand carpenter profile या फिर application for carpenter profile for New Zealand, ऐसा कुछ करके सब्जेक्ट लाइन लिखेंगे, आपको सपोर्ट ज़रूर मिलेगा। दोस्तों, इंग्लिश की रिक्वायरमेंट अगर बेटर होगा कि अगर आप अपना एक इंग्लिश में वीडियो बना के भेजेंगे WhatsApp पे तो भी अच्छा रहेगा, बट इंग्लिश में होना चाहिए, हिंदी में नहीं चाहिए। दोस्तों, वैकेंसी कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में फॉरवर्ड करें, जिससे कि जो रिलेवेंट लोग हैं, इंटरेस्टेड लोग हैं, उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सकती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।